Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे दो questions, question number five and question number six. यदि आप इसके पहले वाले वीडियो देखे होंगे तो उसमें मैंने वन टू फोर सॉल्व कर चुके हैं। तो यहाँ पर ट्वेंटी नाइनटीन में जो क्वेश्चन पूछे हुए हैं C H S entrance में, ये दोनों क्वेश्चन सॉल्व करेंगे इस वीडियो में। तो ये जो दोनों क्वेश्चन हैं काफ़ी टफ हैं आपके लिए, क्योंकि एक क्लास एट्थ में जो पढ़ने वाला बच्चा है वो क्लास नाइन्थ के क्वेश्चन सॉल्व नहीं किया होगा, और ये दोनों क्वेश्चन जो है क्लास नाइन्थ के क्वेश्चन हैं। सोचिए, आप क्लास नाइन्थ के एंट्रेंस का एग्जाम दे रहे हैं और क्लास नाइन्थ का जो क्वेश्चन जो आप पढ़ेंगे क्लास नाइन्थ में जाकर के उस इंस्टीट्यूट में, वहाँ वही क्वेश्चन पूछ दिया आपका क्लास नाइन्थ का, तो आप कैसे करेंगे? ये सारे क्वेश्चन आप कर ही नहीं पाएंगे। समझिए कि आप छोड़ के आने वाले हैं। तो मैं आपको बताता हूँ, इसको सोल्यूशन आपको दिखा देता हूँ कि कैसे करेंगे, लेकिन ये बहुत ही टफ क्वेश्चन है क्योंकि आप पढ़े ही नहीं है। जब पढ़े नहीं है तो करेंगे कैसे, है कि नहीं? क्योंकि इसमें दो वेरिएबल वाले क्वेश्चन हैं ये। चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर एक रिवर वाला प्रॉब्लम है, तो यहाँ पे मान लेते हैं कि रिवर ऐसे है, ठीक है, और इसका फ्लो जो है ऐसे ऐसे हो रहा है, इधर वाटर जो है फ्लो कर रही है। क्या कर रहा है? अ बोट कवर्स, एक बोट जो है कवर कर रही है thirty two kilometre up stream. Up stream मतलब कि ये जो बोट है वो ऊपर की तरफ जा रही है ऐसे, और ये थर्टी टू किलोमीटर जब जा रही है ऊपर की तरफ वाटर के अपोजिट डायरेक्शन में, और thirty six kilometre down stream, और ये इतना जाने के बाद thirty six kilometre down stream जा रही है, तो सेवन आवर्स लग रहा है। तो डाउन स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम का मतलब है कि बोट जब धारा की दिशा में मूव कर रहा है तब बोलते हैं डाउन स्ट्रीम। अप स्ट्रीम का मतलब होता है कि धारा जो बह रही है उसके अपोजिट डायरेक्शन में जाने के लिए बोलते हैं उसको अप स्ट्रीम, ठीक है, मतलब उल्टा जाना। तो ये सेवन घंटे सेवन आवर्स लग रहे हैं। अब यहाँ बोला है कि also it covers forty kilometre, अब चालीस किलोमीटर अप स्ट्रीम जा रहा है, मतलब कि अपोजिट डायरेक्शन में, and forty eight kilometre down stream, और धारा की दिशा में जो है फोर्टी एट किलोमीटर जा रहा है, तो इसको लग रहा है टोटल टाइम नाइन आवर्स। तो बोला है कि the speed of the boat in still water is, तो बोट का जो स्पीड होगा स्टिल वाटर में, मतलब शांत वाटर में, ऐसे मूव करने वाले वाटर में नहीं, तो कितना होगा उस बोट का स्पीड। तो यहां पर क्या करेंगे कि पहले हम मान लेंगे कि speed of boat in still water जो है एक्स है, ठीक है, स्पीड ऑफ बोट और स्टिल वाटर में, ठीक है, ये हम मान लेंगे एक्स किलोमीटर पर आवर, ठीक है। यहां पर ध्यान दीजिएगा, हमारा जो ये स्ट्रीम है, मतलब रिवर का जो ये स्ट्रीम भी होगी ना, स्ट्रीम का जो एक स्पीड होगा स्ट्रीम का, तो हम वो भी मान लेंगे कि इस लेट मान लीजिए कि speed of speed of stream जो धारा का जो स्पीड होगा वो भी कुछ होगा, उसको मान लेते हैं वाई किलोमीटर पर आवर। और देखिए एक्स और वाई बिना माने आप सॉल्व कर ही नहीं पाएंगे, एकदम ये ध्यान दीजिए। और इसीलिए क्लास नाइन्थ का क्वेश्चन है और आप सॉल्व नहीं किए हैं। चलिए आप ध्यान दीजिए, वैसे इसको समझ लीजिए कैसे करेंगे। तो स्पीड ऑफ बोट आ गया एक्स किलोमीटर पर आवर और स्पीड ऑफ स्ट्रीम आ गया y kilometre per hour. Okay, अब हमें क्या करना है, ये निकालना है कि स्पीड इस बोट का क्या होगा अप स्ट्रीम में, माने अप स्ट्रीम जब जाएगी तो क्या स्पीड होना चाहिए। तो हम ये निकाल लेते हैं, दो दो चीजें निकालेंगे, स्पीड ऑफ बोट एक बार अप स्ट्रीम में, तो अप स्ट्रीम में यदि निकालेंगे स्पीड तो मिलेगा आपको जो भी इस बोट का स्पीड होगा उसमें से माइनस करना पड़ेगा धारा का जो स्पीड है, मतलब कि जो स्ट्रीम का स्पीड है, मतलब वाटर का जो स्पीड है उसको माइनस करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन जा रहे हैं ना, अपोजिट में जा रहे हैं तो क्या होगा, नाव को पीछे की तरफ धक्का देगा ना वाटर का स्पीड, इसलिए माइनस करना पड़ेगा। तो ये होगा अप स्ट्रीम जाने में, अप स्ट्रीम जाने मतलब कि अपोजिट जाने में x minus y kilometre per hour होगा ये स्पीड अप स्ट्रीम। और speed of boat down stream, अब यहाँ निकाल लीजिए डाउन स्ट्रीम, तो डाउन स्ट्रीम जो होगा स्पीड वो होगा x plus Y. अब इसमें प्लस क्यों कर दिए, स्ट्रीम का जो स्पीड है वो प्लस कर देंगे क्योंकि वो साथ में उसको लेकर जा रहा है बोट को, तो वाटर का स्पीड भी ऐड हो जाएगा। अब ऐसा क्यों किया मैंने, अब हमने निकाल लिया ना, ये बात निकाले यहाँ पर ना कि स्पीड बोट का जो स्पीड अप स्ट्रीम में है वो इतना है और डाउन स्ट्रीम में कितना है, इतना है, तो हमें बोट का स्पीड पता चल गया है। अब ये बताइए डिस्टेंस में जब स्पीड से डिवाइड करेंगे तो ये डिस्टेंस क्या पहली बार दिया हुआ है थर्टी टू किलोमीटर दिया हुआ है। थर्टी टू किलोमीटर में यदि हम डिवाइड करेंगे स्पीड से तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड क्या होता है, टाइम होता है। तो thirty two kilometre up stream में यदि डिवाइड करेंगे अप स्ट्रीम वाले स्पीड से, मतलब कि x minus Y से, और इसमें ऐड कर देंगे, मतलब एक्चुअली ये क्या निकलेगा, टाइम निकलेगा। मतलब थर्टी टू किलोमीटर जाने में जितना समय लगेगा वही ये निकलेगा, ये निकलेगा टाइम। और इसमें प्लस कर देंगे थर्टी सिक्स किलोमीटर जा रहा है डाउन स्ट्रीम, ठीक है, तो थर्टी सिक्स किलोमीटर जा रहा है डाउन स्ट्रीम, तो डाउन स्ट्रीम में स्पीड कितना है, x plus Y, यहाँ लिख देंगे x plus Y. तो डिस्टेंस अपान स्पीड, नीचे क्या है, स्पीड है, हम फार्मूला वही लगा रहे हैं एक्चुअली डिस्टेंस अपान स्पीड। तो थर्टी टू किलोमीटर जाने में इतना टाइम लग रहा है, थर्टी सिक्स किलोमीटर जाने में इतना टाइम लग रहा है, दोनों को ऐड करेंगे तो टोटल टाइम कितना लग रहा है, सेवन आवर्स लग रहा है, इक्वल टू सेवन। ये पहला इक्वेशन बनेगा और दूसरा बनेगा आगे वाले से, और सिमिलरली हम बना लेंगे इस तरीके से forty upon sorry forty upon क्या हो जाएगा, अप स्ट्रीम में है क्या है, एक्स माइनस वाई होगा, plus forty eight upon forty eight upon होगा x plus x में x plus y equal to क्या हो जाएगा यहाँ पे nine hours equal to nine. इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे तो आपका जो है एक्स वाई की वैल्यू आ जाएगी। और इन दोनों को इक्वेशन सॉल्व करने में बहुत लेंदी जाएगा, जो कि आप नहीं जानते सॉल्व करना। एक्चुअली इसको हम मानते हैं one upon x minus y y को यू मान लेते हैं और one upon x plus y को वी मान लेते हैं, जो कि मैं सॉल्व नहीं करूंगा क्योंकि बहुत लंबा चला जाएगा और यहाँ पे सॉल्व हो भी नहीं पाएगा। ठीक है, तो मैं इसका आंसर बता देता हूँ कि एक्स और वाई की वैल्यू फाइनली क्या निकलेगा सॉल्व करने पर। तो ऑन सॉल्विंग ऑन सॉल्विंग जो x की वैल्यू मिलेगी यहाँ पर वो आपका मिलेगा टेन किलोमीटर पर आवर, और y जो मिलेगा आपका यहाँ से, y तो निकालना ही नहीं है एक्चुअली, यस uh, y की वैल्यू तो निकालनी नहीं है, केवल x ही निकालना है आपको। तो सॉल्विंग पर x की वैल्यू मिल जाएगी टेन किलोमीटर पर आवर, और x क्या है, speed of boat in still water. तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो x की वैल्यू निकल सकती है, और ये सॉल्व करना आप क्लास नाइन्थ में पढ़ेंगे। सोचिए कितना टफ क्वेश्चन बनाया है। तो ऐसे कुछ क्वेश्चंस आएंगे सीएचएस में जो आपको बिल्कुल इग्नोर कर देना है, सॉल्व ही नहीं करना, क्योंकि वो क्लास नाइन्थ के हैं। वो इसलिए बनाए जाते हैं क्योंकि ये बहुत ही ब्रिलियंट जो रहेगा, जो नाइन्थ के भी क्वेश्चन सॉल्व किया है वही सॉल्व कर सकता है। और ये सब क्वेश्चंस बैंक के एग्जाम में भी पूछता है, जो ग्रेजुएशन पास कर लेते हैं बच्चे वो सॉल्व करते हैं ऐसे क्वेश्चंस। अब सोचिए। तो चलिए एक्स बराबर टेन किलोमीटर पर आवर, मतलब कि यही आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा इसमें फिफ्थ में। अब चलिए सिक्स सॉल्व करते हैं। देखिए सिक्स में क्या होगा, इसमें भी अब दो बार मानना पड़ेगा। देखिए क्या बोल रहा है, ऑन सेलिंग ऑन सेलिंग और टी सेट, एक सीट को टी सेट को बेचा जा रहा है फाइव परसेंट लॉस पर, और एक लीमन सेट को बेचा जा रहा है फिफ्टीन परसेंट गेन पर। और crockery seller gains a total of rupees seven if he sells the tea set at five percent gain and the lemon set at ten percent gain, he gains rupees thirteen. The actual price of the tea set is, तो टी सेट का एक्चुअल प्राइस क्या है, मतलब सी पी पूछा है टी सेट का क्या है। तो अब यहाँ पर दो चीजें सेल कर रहा है, एक चीज टी सेट कर रहा है और एक कर रहा है क्या, लीमन सेट। तो दो दो चीज हैं। तो टी सेट का मान लीजिए कि कॉस्ट प्राइस क्या है, सी पी ऑफ मानना पड़ेगा टी सेट। मान लीजिए कि टी सेट का जो सी पी है वो है एक्स रुपीज, ठीक है, और लीमन सेट का कितना है फिफ्टीन परसेंट, यहाँ सॉरी लीमन सेट का मान लेते हैं वाई, तो लीमन सेट का सी पी मान लेते हैं यहाँ पर, C P of lemon set ये हो गया वाई रुपीज, ठीक है। तो हमने जब सी पी मान लिया यहाँ पर, तो इसी का तो परसेंटेज दिया हुआ है ना, फाइव परसेंट लॉस हो रहा है एक्स का, तो कितना परसेंट इसका मतलब लॉस हो गया। तो आप इसका लॉस जब निकालोगे तो नि, इसका निकाल लोगे आप कि loss on tea set, tea set पे जो लॉस होगा वो कितना आएगा बताइए। इस पे लॉस जो होगा वो आएगा एक्स का फाइव परसेंट, मतलब कि ये कितना हो जाएगा, x into five upon hundred हो जाएगा। और ये क्या होगा, जो भी होगा वो निगेटिव में आएगा, मतलब लॉस हुआ इस उसको। और लीमन सेट पे क्या हो रहा है, गेन हो रहा है पंद्रह परसेंट का, तो इसका मतलब कि यहाँ पर होगा गेन, और गेन हो जाएगा y में मल्टीप्लाई करेंगे पंद्रह परसेंट, मतलब कि मिल जाएगा y into fifteen upon hundred, ठीक है। तो ये जो लॉस और गेन हुआ है इन दोनों को मिला करके टोटल उसको गेन हो रहा है, और टोटल ऑफ सेवन रुपीज़ का, और सेवन रुपीज़ का गेन हो रहा है, तो ये पूरा निकल गया रुपीज़ में। ये निकला क्या है, ये रुपीज़ में निकला है। इन दोनों को ऐड करने पर रुपीज़ सेवन आएगा, मतलब कि हम इसको लिख सकते हैं इस तरीके से कि फाइव एक्स अपान हंड्रेड में जब ऐड करेंगे, लेकिन एक और बात ध्यान रखिएगा, लॉस हो रहा है ना तो ये निगेटिव रहेगा, ये निगेटिव रखिएगा और गेन को पॉजिटिव रखिए। तो यहाँ पर ये जो है फिफ्टीन वाई अपान हंड्रेड आएगा, इन दोनों को ऐड करेंगे तो मिलेगा सेवन रुपीज़, ठीक है। मतलब एक निगेटिव है लॉस, तो लॉस वाला घट जाएगा इसमें से, इसीलिए माइनस रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर इक्वेशन बन जाएगा और एल सी एम लेंगे तो मिलेगा आपको five x plus fifteen y equal to seven hundred, ये मिल जाएगा पहला इक्वेशन। और दूसरा इक्वेशन बनेगा यहाँ से, दूसरे वाले सेंटेंस से। क्या बोला है, if he sales, यदि टी सेट को सेल करता है फाइव परसेंट के गेन पर, ठीक है, तो टी सेट को सेल करता है फाइव परसेंट गेन पर, मतलब एक्स का क्या करेंगे, एक्स का निकालेंगे फाइव परसेंट, मतलब x into five upon hundred. अब इसमें क्या करेंगे, लीमन सेट का क्या कर रहा है, टेन परसेंट गेन पर बेच रहा है फिर से, तो प्लस कर देंगे टेन परसेंट, यानी ten into y upon hundred, और ये पूरा इक्वल कितना हो रहा है, थर्टीन रुपीज़ के, यहाँ लिख देंगे थर्टीन, मतलब ये बन जाएगा दूसरा इक्वेशन। और ये बनेगा आपका फाइव एक्स प्लस ये हो जाएगा टेन वाई, और ये हंड्रेड मल्टीप्लाई कर देंगे इधर एल सी एम लेने के बाद, तो ये मिल जाएगा आपको थर्टीन हंड्रेड। तो ये दोनों इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे तो हमारा निकल जाएगा आंसर। हमें एक्चुअली निकालना है टी सेट का, ठीक है। तो हम पहले सॉल्व कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे माइनस फाइव एक्स प्लस, इन दोनों को एक साथ रखिए, minus five x plus fifteen y equal to हो जाएगा सेवन हंड्रेड, और इसको नीचे रख लीजिए तो ये मिल जाएगा five x plus ten y equal to ये हो जाएगा थर्टीन हंड्रेड। दोनों को ऐड कर दीजिए, दोनों को जब ऐड करेंगे तो ये कट जाएगा, और ये कटेगा, यहाँ मिलेगा क्या, twenty five y equal to, यहाँ ऐड कर लेंगे तो मिलेगा आपको ट्वेंटी थाउजेंड, सॉरी यहाँ पे टू थाउजेंड मिलेगा, zero zero seven three zero और वन टू टू थाउजेंड, और y बराबर आ जाएगा एट हंड्रेड जब डिवाइड करेंगे तो, ठीक है, ये हो गया एट हंड्रेड रुपीज़।
तो अब यहाँ पर अच्छा एट सॉरी एट्टी रुपीज़ आएगा, यहाँ पर एट्टी रुपीज़ आएगा, सॉरी एट्टी रुपीज़ आ गया आपका वाई। हमें निकालना क्या था, हमें निकालना है टी सेट का क्या होगा कॉस्ट प्राइस, मतलब एक्स निकालना है। तो किसी एक इक्वेशन में इस वाई की वैल्यू पुट कर देंगे, मतलब यहाँ पे मान लीजिए वाई की वैल्यू पुट कर देते हैं तो क्या मिलेगा, five x plus ten into eighty, ten into eighty equal to हो जाएगा थर्टीन हंड्रेड, और यहाँ मिल जाएगा फाइव एक्स इक्वल टू ये एट हंड्रेड हो जाएगा। माइनस करेंगे थर्टीन हंड्रेड में से माइनस एट हंड्रेड, तो माइनस करेंगे तो मिलेगा टू फाइव फाइव हंड्रेड, और फाइव से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा हंड्रेड रुपीज़, मतलब कि ये डिवाइड करने के बाद फाइव से मिलेगा हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। और यही हो जाएगा आपका फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, मतलब हंड्रेड रुपीज़ होगा टी सेट का प्राइस। अब ये भी देखिए क्वेश्चन क्या होगा, अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो मतलब आपको टू वेरिएबल वाला कॉन्सेप्ट लगा करके सॉल्व करना पड़ेगा, जो कि ये भी टफ है, आप पढ़े नहीं है कभी भी टू वेरिएबल का कॉन्सेप्ट यूज करना। तो बताइए ऐसा क्वेश्चन क्यों पूछ दिया, बस ये क्वेश्चन दिया है आपको ये बताने के लिए कि C H S entrance tough है, ठीक है। लेकिन आप एकदम घबराइए मत, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस कोई भी नहीं लगा पाएगा, क्योंकि कोई पढ़ा ही नहीं है नाइन्थ का। तो बिल्कुल बिंदास होकर के ये क्वेश्चंस को स्किप कर दीजिएगा और सॉल्व ही मत करिएगा। तो इसके आने वाले जो नेक्स्ट वीडियोज होंगे उसको देखिए आप, उसको आप जरूर, बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो आसान होते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन बहुत सारे हैं जो आसान हैं और आप देखिए उनको भी, ओके। और शेयर मत करना भूलिएगा और लाइक कर दीजिएगा जरूर। Thank you so much, bye.